हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं AICC मेंबर रंजू रामावत के नेदरुत्त में शहर के पुमावा पुलिया पर स्थित लचोवा कारण में जन प्रतिनीतियों की मौजूद्गी में भव स्वागत किया गया जहाँ पर पंचायत समीती के सरपंच वाट पंच सहित नगरपानिका शेत्र के वाट पार्शत वो विभिन्न कॉंगर्स कारिकरताओं ने मालावा साफा पहना कर स्वागत किया गया कारिकरम को संबोधित करते वे राजसबा सांसर नीरज रांगी ने कहा कि देशपर में वैश्विक महमारी के कारण आमजुन की आर्थिक स्थिती लडखडाई है जिसको लेकर राजसरकार काफी प्रयासरत हुई है वही आमजुन के हितार्थ राजसरकार द्वारा इंद्रा सोय का शुबहरम भी राज भर में किया है वही कारण में उपकंड के पांचली गाओं के दिवासी समाज के यूबब को पुलिस तवारा डोड़ा पोस्त दसकरी मामले में जिससे साइकल चलानी नहीं आती उसे स्कॉर्पियो का ड्राइवर बताते हुए जेल में डाल दिया जिसको लेकर दिवासी समाज के भी नयाय दिलाने की फूर्जोर मांग की वही सुमेर पुर्विधान सभाशेत्र में कॉंग्रेस दो गुटों में बटी दिखी जहां पर एक गुट लचोबा काटम में स्वागत किया तो दूसरे गुटने शेहर के समीब नीलकन महादेव मंद में पूर्व कॉंग्रेस बोट के उपाद द्यक्ष शिशुपाद सेंग निमबाडा के नेतरुत्त में स्वागत किया गया देखिए जिस प्रकार से देश के हालात बने वे हैं हर मोर्चे पर भारते जन्ता पार्टी की सरकार ने जो लिड़ने लिए उन तमाम लिड़नेों के बाद में देश के हालात बहुत आत्तिक रूप से बहुत कमज़ूर हुए हैं राहुल गांदी जी ने लगातार आगा किया देश के लोगों को सरकार को कोविड को लेकर के भी उन्हाना आगा किया ता कि कुछल प्रभंधन की आवश्चता होगी कोविड को कुरोना को हलके में नहीं लेना है लेकिन उस और्ध्यान नहीं दिया गया उसका बहुत बड़ा खामियाजा पुरे देश को बहुत ना पड़ रहा है आज आर्थिक मं इस थलों से अपने घग्रह राज्यों की तरफ आए हैं उन्हें किस प्रकार से रोजगार दिया जाए उन्हें किस प्रकार से उनकी रोजी रोटी को शुनिशित किया जाए दो वक्की रोटी उनको कैसे मिले इन तमाम चीजों पर आज की तारिक में में फोकस किया जारा र